हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको यह वताने जारों कि कैसे आप अपने iq9 android वाइल फोन में आप जो है color correction setting को आपना use कैसे कर सकते हैं ठीक है और यह color correction setting जो है काम कैसे करती है आज के इस वीडियो में आपको detail में जानकरी देने वाला हो तो चलिए आप यह option मिलेगा accessibility इसे आपको select करना है इसके अगले page में आपको नीचे option मिलेगा color and motion का इसे select करना है इसके अगले page में आपको option मिलेगा color correction का इसे select करना है अब यह page आपका open होगा color correction का इसमा आपको नीचे use color correction के ठीक सामने अले button को tap करके से on करना है ठीक है इस setting को on करने से पहले टाउं इसे अघ्र हो गया उनीगी कि फीका हो गया है तो such a कि आपके मोईल फोन में जितने किलर्स होते हैं जहां कहीं भी कलरती है उनका कलर फेड बादेंगे अब मैं आपके कमक्रेंग इस तहींसे काम करती है on करने के बाद ठीक है अब मैं आपको यह color correction setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका भी बता देता हूं आपके mobile phone में इसके लिए आपको करना क्या होगा यह जो आपके mobile phone का setting page है इसे आपको फिर से open करना है starting से ठीक है इससे क्या होता है आपको mobile phone आपको directly इस setting page में लेकर आ जाता है और इस setting को highlight करता है तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में